फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और रोचक कहानी लेकर आई हूँ, जिसमें आप देखेंगे जहाँ आप शिक्षा का स्वरूप बदल चुका है, वहाँ भी कुछ ऐसे शिक्षक हैं जो कि शिक्षा को अपनी पूजा मानते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए चलते हैं इंटरेस्टिंग और बहुत ही रोचक कहानी की तरफ। आज अगर मैं स्कूल की फ़ीस लेकर नहीं गया तो आज सर ज़रूर मारेंगे या फिर क्लास से मुझे बाहर निकाल देंगे। बहुत कश्मकश में थी राहुल के मन में, जाऊँ या फिर ना जाऊँ। ये सोचते सोचते कब राहुल स्कूल पहुँच गया उसे पता ही नहीं चला। बड़े अनमने मन से वह क्लास में गया। राहुल मेधावी का छात्र था, कक्षा में हमेशा फर्स्ट आता था। पूरा स्कूल उसको उसकी प्रतिभा के कारण जानता था। लेकिन अचानक राहुल के पापा की मृत्यु हो जाने पर अचानक सब कुछ बदल गया। घर की आर्थिक स्थिति खराब होती चली गई। राहुल अब बड़ा हो गया था, उसको भी अब घर की चिंता होने लगी। कुछ कमाने की धुन की वजह से उसका दिमाग पढ़ाई से हटने लगा। उसके क्लास टीचर मोहन भी उसके इस बदलाव की वजह से चिंतित थे। एक बार उसके इस बदलाव की वजह जानने वह उसके घर पहुँच गए। घर पहुँचने के बाद राहुल में आए बदलाव की वजह जानकर वे बहुत परेशान हो गए। उनको लगने लगा कि कहीं इसी वजह से एक अच्छे स्टूडेंट्स का भविष्य खराब ना हो जाए। घर की ओर उनके बढ़ते कदम बोझिल से लगने लगे। फिर उन्होंने एक निर्णय लिया। अब उनका मन शांत हो चुका था। अगले दिन क्लास में पहुंचते ही उन्होंने राहुल को आवाज़ दी। राहुल घबराते हुए खड़ा हुआ। राहुल को लगा कि आज जरूर मुझे स्कूल से निकाला जाएगा। टीचर ने राहुल को क्लास के बाद मिलने के लिए बोला। क्लास ख़त्म होने पर राहुल सोचता रहा कि सर उससे क्या कहेंगे। क्लास के ख़त्म होने के बाद सर ने उसे समझाया कि तुम मुझसे घर पर ट्यूशन ले सकते हो। राहुल ने ट्यूशन की फ़ीस देने में असमर्थता जताई। तब मोहन जी ने उसे फ़ीस के बदले में छोटी कक्षा के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने के लिए कहा और अगले दिन से घर पर ट्यूशन आने के लिए कहा। राहुल दसवीं क्लास का स्टूडेंट था। उसने बोर्ड के एग्ज़ाम थे। मोहन जी ने राहुल को पढ़ाना शुरू कर दिया। राहुल एक मेधावी का स्टूडेंट था। जल्दी ही उसने अपने सारी पढ़ाई कवर कर ली। वो क्लास ख़त्म होने के बाद बच्चों को पढ़ाता था। जल्दी ही बोर्ड के पेपर भी आ गए। राहुल के सारे पेपर बहुत अच्छे हुए, लेकिन जब रिजल्ट आया तो सब हैरान रह गए, क्योंकि राहुल ने पूरे ज़िले में टॉप किया था। सब हैरान थे कि इतनी जल्दी राहुल ने ये चमत्कार कैसे कर दिया। राहुल और उसकी माँ फूले नहीं समा रहे थे। मोहन सर खुद उसको बधाई देने के लिए उसके घर पहुँचे। राहुल ने उनके पैर छूकर उनसे आशीर्वाद लिया। राहुल की मम्मी बहुत खुश थी। मोहन सर ने उसकी मम्मी के हाथ में बारह हज़ार रुपये रख कर कहा कि ये राहुल की मेहनत की कमाई है। राहुल और उसकी मम्मी अचंभित थे कि ये क्या है। तब मोहन सर ने बताया कि राहुल ने जो छोटे बच्चों को ट्यूशन पढ़ाई थी, ये उसके पैसे हैं। मम्मी ने बड़े प्यार से राहुल की तरफ देखा। राहुल की आंखों में आंसू थे। वो भागकर मोहन सर से चिपट गया और रोने लगा। ये सब आपकी मेहनत है सर। राहुल की आंखों से लगातार आंसू बह रहे थे। मोहन सर की आंखें भी नम हो गई।
राहुल और उसकी मम्मी की आंखों में आभार के भाव थे कि आजकल भी ऐसे टीचर हैं जो अपने स्टूडेंट्स की इतनी मदद करते हैं। फ्रेंड्स, ये कहानी मेरे पति ने लिखी है। अगर आपको ये पसंद आए तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये कहानी कैसी लगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.